जै हिन दोस्तों पैनी स्टोक के बार में बाते करें हैं पैनी स्टोक का डार पर आया है जो पैन लेकर खांग का 500 इंटरस्टिंग लिये ऑ diligence के वह trading करते हैं और हर तरह के paper युआ हर बुकर और हुइसे मार्केट काप 116 दोला करोड शेर की पी एक सो साथ आज जो बाव जल रहा है और फिफ्टी टू विक लो बनाया है स्टॉप ने आज ही और हाई जो है 10.4 और फेस वैल्यू है रुपीज वन और नंबर्स को देखेंगे यह और यह बेसे पर यह नंबर यह बेसे पर और सारे नंबर जो है क्रो 2015 से 10, 11, 14, 21, 30, 32 यहां पर 20 है यह TTM है यह मार्च 2020 का अगर देखें तो यह हाईस्ट है अब तका 32 यह एक अपडेट और प्रॉफिट बीफोर टैक्स भी जो है जो हाईस्ट प्रॉफिट पोस्ट कहता 2019 में 17 मतलब प्रॉफिट बीफोर टैक्स 17 उससे बस एक करोड कम 16 है और EPS जो है वह भी कॉंस्टेंट है 0.18, 0.18 और नेट प्रॉफिट भी कॉंस्टेंट है अज कमपार्ट तो लास्ट यह और डूसरी चीजों को अगर देखें बॉरोइंग कंपने के उपर जो कर्ज है वह उतना ही है आरांड मार्च 2019 के मुकाबले आरांड 9 करोड जादा ह हो चुका है 174 तो यह एक इंट्रेस्टिंग अपडेट और जो एसेट से उसमें बड़ोतरी हुई है लगबग 35 क्रोड की जीहां 332 क्रोड के एसेट है कंपनी के पास बहुत ही बड़ी आप अपरेडिंग प्रॉफिट देखने मिल रहा है EPS भी कॉंस्टेंट है और जो श इस उतना शेर सुनों नहीं गिरवी रखा है यहां 10.9 परसंट गिरवी रखा है और बागी का बचा हुआ हिस्सा पूरा ही रिटेल इंवेस्टर्स के पास है मतलब पब्लिक के पास है और अधर पार्टी के पास कुछ उसमें से 22 परसंट है आप आप देख सकते हूं यहां अगर पहली बार चैनल पर आ रहे हो या फिर आपको आपको आपकी चॉइस के सबसे आपको जो भी पसंद है उस सेक्टर के शेर मिल जाएंगे अब आगे बढ़ते हैं और जाते है चाट पैटन्स पर और देखने मिल रहा है चाट पैटन कुछ ऐसा और डाटा है हमारे पा अगरस्त और तब स्टॉक ने लगाया था राउंड बारा रुपय का और उस महिने के बाद स्टॉक कभी लारण रुपय के असपास जा ही नहीं पाया जी हां कभी भी बारा रुपय के सब्सको देखें तो जहां पिछ़ए समय बाउंस बैख रहता हो वह रहता है सबसे पह इसको भी तोड़ दिया अब के ट्रेंड को चेक करें तो आपको देखने मिले रहा होगा किस तरह से नीचे है फिलाल और पिछले दिनों के ट्रेंड को देखे तो स्टॉक का जो लो है देख सकते आप हाई के साथ मैंने लो को कनेक कर दिया तो ब्रेक आउट तो हो गया स्टॉक जो है नीचे चला गया है सो जो इंपोर्टेंट बेस था एक दो रुपय का स्टॉक ने उसको भी तोड़ दिया है उसके भी नीचे काम कर रहा है सो कहने का यहां पर मतलब यह है कि नंबर्स तो काफी बढ़ी आए कंपने के जी हां नंबर्स बहुत ही बढ़ी हो सकता है किसी के लिए एक हजार हो सकता है किसी के लिए 500 हो सकता है किसी के लिए 200 और किसी के लिए 100 आपको प्लान करना है और उसके साफे इंवेस्ट करना है और सबसे इंपोर्टेंट चीज पैसा होता है उसमें आपको पैसा होता है कभी भी दो या तीन गुना हो सकता है ाइसमें टार्गेट कैंते इसमें कुछ नहीं होते है और आप जब भी पैसा इन्वेस्ट करते हो और वह पैसा आपके इन्वेस्ट करने के लेवल के बाद अगर दुगना हो जाता है आपको रूल करना discipline के साथ और वो यह है कि जब वो स्टॉक डबल होगा आपको आपके इंवेस्टमेंट के पैसे निकाल देने हैं अब पूरी तरह से केर्फरी हो गया अब कंपनी का आगी जाके जो भी होना है शुन्य हो जाए डिलिस्ट हो जाए कोई भी प्रब्लम हो जाए आपको कोई असर नहीं बड़ेगा अगर किसी कारण स्टॉक मल्टी वैगर बनता है तो आपका ही फायदा है और इस तरह से कैपिटल करने का फायदा के बारे में और पैनी स्टॉक में इंवेस्ट कैसे करते हैं उसके बारे में वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा पूरी कोशिश होती है मैक्सिमम इंफर्मेशन आपके सामने पेश की जाए और आप लोग वीडियो देख लेते हो मैं